बड़ी कबर का रुक करेंगे जापर मुक्य मंत्री की पठकार के बाद प्रशासन जागा सेक्टर 135 सीज़ पार कंप्री को सीज़ किया गया है तो कंप्री की लापरवाही से जिले में 19 कोरोना केस सामने आये है तो CM ने कमपनी पर कारवाई नहीं होने पर अपसरों को पढ़ाई थी अब इस पढ़ाई के बाद प्रशासन जागा है कमपनी को सीज किया गया है कमपनी के कई करमचारू ने मार्ट में विदेश यात्रा भी की थी तो कंपनी में संक्रमित विरेशी नागरिक भी आया था, सेक्टर 135 में सीज फायर कंपनी का दफ्तार और इसी पर ज़र जानकारी के लिए हमारे संबादाता गिरीश नारायन पूल लाइन पर जुगा है मुक्यमंत्री की पठकार के बाद अब नौइडा प्रशासन जागा कंपनी को सीज किया गया यह निश्य तोर पर एक गंभीर मामला है जिस तरह से जो सेक्टर 135 वाली यह सीज फायर कंपनी है लगातार इससे जुड़े हुए लोग है जो यहां पर काम करते हैं या उनके परीजन है उनकी जो टेस्ट है वो पॉस्के बार है इसको लेकर कल मुक्यमंत्री में काफी नाराज़गी जताई थी और DM को फठकार भी लगाई थी क्या बिल्कुल अब पठकार के बाद प्रशासन की तरफ सी कारवाई आपर की गई है लेकिन एक बड़ी लापरवाई कंपनी की तरफ से क्योंकि 19 कोरोना के केस नौइडा में यहां से सामने आये हैं ऐसे में अब कमपनी को तो सीज कर दिया गया है अगला कदम प्रशासन का जी निच्चत तोर पर इस तरह से जो कंपनी के लापरवाई सामने आई कि मार्च में लगातार जो कंपनी के परबंदेशक है और कुछ करमचारी उनका विदेश में आना जाना था उसके अलाबा एक विदेशी और भी कंपनी में आया हुआ था जो संक्रमिस था जिसके चलते जो कंपनी के सारे एक उनके नीचा में रखा किया है वही जो कंपनी को कुली तरह से सीघ़ी कर दिया गे शुक्त शुक्रिया जुडने के लिए ग्रीश जान का लिदे देने के लिए